मेरे प्यारे बच्चे, अगर तुम मेरी भक्ति करते हो तो मेरे दिखाए गए श्रद्धा और सब्री के रास्ते पर भी चलना सीखो और जीवन में चाहे जितनी भी कठिनाई आए, अपना सब्र कभी मत खोना। मेरे जो बच्चे सब्री से काम लेते हैं, उनके जीवन में सफलता निश्चित है। संत कबीर ने भी कहा है, धीरे धीरे रे मना, धीरे सब कुछ होए, माली सींचे सौ घड़ा, ऋतु आए फल होए। इसका मतलब ये है कि चाहे तुम एक पौधे में सौ घड़े पानी डाल दो एक ही दिन में, उसमें फल तुरंत नहीं आएंगे। वह पौधा फल तभी देगा जब उसके लिए ऋतु सही होगी। ठीक उसी तरह तुम्हारे भी काम तब बनेंगे जब तुम्हारा समय उचित आएगा। इसलिए सब्री रखना और जीवन में हमेशा सही राह पर चलना। तुम मुझसे रोज प्रार्थना करके बहुत कुछ मांगते हो ना, मैं सब सुनता हूँ और मैं तुम्हें वो सब अवश्य दूंगा जो तुम्हारे लिए उचित होगा। लेकिन एक बात याद रखो, यदि तुम मुझ पर आत्मसमर्पण करके पूर्ण विश्वास करोगे तो तुमने जो मांगा है ना, उससे भी कहीं अधिक मैं तुम्हें दूंगा। बस मेरे प्रति ये विश्वास हो कि बाबा जो करेंगे वो मेरे लिए अच्छा ही होगा। मेरे बच्चे, आने वाले दिनों में तुम्हारे जीवन में बहुत बदलाव आएंगे और कुछ ऐसे बदलाव जो तुम्हारे जीवन की दिशा को ही बदल देंगे। तुम इतने सुखद दिन देखोगे कि सब लोग सोच में पड़ जाएंगे कि इसका जीवन इतना अच्छा कैसे हो गया। और बहुत बार तुम्हारे मन में ये सवाल होता है, तुम्हें लगता है कि तुम सही हो या नहीं, तुम्हें ये समझ नहीं आ रहा है कि तुम किस तरफ जा रहे हो। तो बच्चे, तुम बस मुझ पर विश्वास रखो और आगे बढ़ते जाओ। ये सारे सवाल तुम्हारे मेरी ओर विश्वास बढ़ने के लिए ही उत्पन्न होते हैं। मेरे बच्चे, तुम्हें अब मेरी लीलाओं का अनुभव होता चला जाएगा और ये विश्वास शब्द है ना, तो ये बहुत शक्तिशाली है। ये तुम्हें वो देखने पर मजबूर करता है जो तुम देखना चाहते हो, पर अभी तुम्हें नहीं दिखता, क्योंकि अभी तुम्हारा मुझ पर पूर्ण रूप से दृढ़ विश्वास नहीं है। इसलिए हमेशा विश्वास बनाए रखो, क्योंकि इसी विश्वास के भरोसे ही तुम जीवन में आगे बढ़ते जाओगे और अपने जीवन की उन ऊंचाइयों को छूते जाओगे। मेरे बच्चे, मैं जानता हूँ कि देर हो रही है तुम्हारी इच्छा पूर्ण करने में, लेकिन आज मैं तुम्हें ये आशीर्वाद देता हूँ कि तुम्हारी वह इच्छा अवश्य पूर्ण होगी, क्योंकि तुम मेरे उन बच्चों में से एक हो जो दूसरों की हमेशा तकलीफ समझते हो और उन्हें मदद करने के लिए हमेशा तत्पर रहते हो। खुद परेशानी में होकर भी तुम दूसरों की मदद करते हो और वह मेरी तरफ तुम्हारी सेवा ही होती है। इसलिए मैं तुमसे बहुत खुश हूँ। इसलिए मैं तुम्हारी ये इच्छा अवश्य पूर्ण करूँगा। मेरे बच्चे, कभी भी खुद को सीमित ना रखो किसी भी काम के लिए, क्योंकि मैंने तुम्हें इतनी हिम्मत दी है कि तुम्हें जो चाहिए वह तुम पा सकते हो। बस वह पाने के लिए मेहनत, लगन, इच्छा शक्ति और सब्र की ज़रूरत है। मेरे बच्चे, जीवन में कभी भी निराश मत होना। हमेशा याद रखना कि तुम्हारे बाबा हमेशा तुम्हारे साथ हैं। सदा खुश रहो और हमेशा मुस्कुराते रहो। मेरा आशीर्वाद हमेशा तुम्हारे साथ है।